हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे चैनल tutorio में। मैं हूं आपका टीचर शोभित और इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा क्या होता है रास्टर और vector graphics और इन दोनों के बीच में क्या डिफरेंस है। तो चलिए सीखते हैं। जब भी हम कंप्यूटर पे कोई डिजाइन बनाते हैं, सबसे बड़ा क्वेश्चन ये होता है कि हम कौन सा सॉफ्टवेयर यूज करें, क्योंकि हम ये चाहते हैं कि हमारा बनाया हुआ डिजाइन हर एक प्लेटफॉर्म के लिए ऑप्टिमाइज्ड हो, चाहे वो प्रिंट के लिए हो, वेब के लिए हो या फिर किसी भी मीडियम के लिए। और एक क्वेश्चन ये भी होता है कि हम अपनी बनाई हुई ब्यूटीफुल सी डिजाइन को ऐसे कौन से एक्सटेंशन में सेव करें ताकि उसकी क्रिस्पीनेस बनी रहे और उसे हम बिना किसी कंप्रेशन के हाई क्वालिटी में सेव कर पाए। इन क्वेश्चंस के आंसर के लिए आपको डिफरेंस समझना होगा रास्टर और वेक्टर ग्राफिक डिजाइन के बीच में। कंप्यूटर एप्लीकेशंस जनरली दो तरह के कंप्यूटर ग्राफ़िक्स का यूज करती हैं, raster and vector.
यहाँ पर मैंने दो आइकॉन्स लिए हैं, जिसमें एक वेक्टर है और दूसरा रास्टर। हंड्रेड परसेंट में देखने पे तो वेक्टर और रास्टर दोनों में कोई क्वालिटी डिफरेंस दिखाई नहीं देता, लेकिन जब आप इन्हें स्केल करते हैं तो रास्टर की क्वालिटी थोड़ी डाउन हो जाती है, जबकि वेक्टर में कोई चेंजेस नहीं आते और उसमें पहले जैसी ही क्रिस्पीनेस बनी रहती है।
तो ये एक बेसिक सा डिफरेंस होता है इन दोनों तरह के ग्राफिक्स के बीच में। सबसे पहले हम vector graphics को समझते हैं। जनरली वेक्टर को किसी ग्राफिक्स या इलस्ट्रेशन की एप्लीकेशन में बनाया जाता है, जैसे कि इलस्ट्रेटर। वेक्टर लाइंस, कर्व्स और डॉट्स के मैथमेटिकल कॉम्बिनेशन से बनता है। यही रीजन है कि वेक्टर को स्केल किया जा सकता है, रिसाइज किया जा सकता है, वो भी बिना किसी क्वालिटी लॉस के। वेक्टर का फाइल साइज भी काफी कम होता है और ये रेजोल्यूशन डिपेंडेंट भी नहीं होता। यही रीजन है कि फाइल बन जाने के बाद भी आप आसानी से उसका रेजोल्यूशन चेंज कर सकते हैं। vector graphics बनाने के लिए कोरल ड्रॉ, इलस्ट्रेटर, इंकस्केप जैसे सॉफ्टवेयर का यूज किया जाता है और S V G, E P S जैसे एक्सटेंशंस में अपनी फाइल को सेव करके आप इनकी कंपैटिबिलिटी को भी बढ़ा सकते हैं। इस तरह से आप अपने बनाए हुए वेक्टर फाइल को किसी भी दूसरे वेक्टर सॉफ्टवेयर में ओपन कर पाएंगे। वेक्टर फाइल्स रिसाइजेबल होती हैं, इनका साइज भी काफी कम होता है, इसीलिए इनका ज्यादातर यूज प्रिंट मीडिया डिजाइन में किया जाता है। लोगो डिजाइनिंग के लिए भी वेक्टर सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। मेरा सजेशन है, जब भी आप कोई ऐसा डिजाइन बनाना चाहें जिसे आपको रीसाइज करना पड़े तो आप वेक्टर एप्लीकेशंस ही यूज करें। raster graphics जनरली उन इमेजेस को कहा जाता है जो किसी डिजिटल डिवाइस जैसे कि कोई कैमरा या फिर स्कैनर से कैप्चर की गई हो, या फिर उन्हें किसी फोटो एडिटिंग सॉफ्टवेयर जैसे कि एडोब फोटोशॉप में बनाया गया हो। यहाँ तक कि आप जो अपनी सेल्फीज क्लिक करते हैं वो भी रास्टर ही होती हैं। raster ग्राफ़िक्स बहुत सारे पिक्सल से मिलके बनता है। ये पिक्सल्स किसी इमेज में जूम करने पर दिखाई देते हैं। ये पिक्सल्स रेक्टेंगुलर या फिर स्क्वायर शेप में हो सकते हैं और इन पिक्सल्स में कोई भी कलर स्टोर हो सकता है। एक इमेज में जितने ज्यादा पिक्सल होंगे उस इमेज की पिक्चर क्वालिटी उतनी ज्यादा हाई होती है। अगर हम एक हाई डिटेल ग्राफिक्स बनाना चाहते हैं, जैसे कि कोई प्रोडक्ट डिजाइन, कोई डिजिटल पेंटिंग, कोई मेट पेंटिंग या फिर कोई ऐसा डिजाइन जिसमें काफी सारे स्पेशल इफेक्ट्स, काफी सारे कलर्स को यूज करना पड़े, तो फिर इसके लिए रास्टर सबसे बेस्ट ऑप्शन हो सकता है। फोटोशॉप, फोटो पेंट, इंकस्केप जैसे सॉफ्टवेयर का यूज raster ग्राफिक्स बनाने के लिए किया जा सकता है। जे पी जी, पी एन जी, टिफ जैसे एक्सटेंशंस में आप अपनी रास्टर फाइल को सेव करके रख सकते हैं, जिसमें जे पी जी तो एक बहुत ही कॉमन सा एक्सटेंशन है। तो चलिए हम एक कंपैरिजन देखते हैं रास्टर और vector graphics के बीच में।
रास्टर पिक्सल से मिलके बनता है, वेक्टर लाइंस और कर्व्स के कॉम्बिनेशन से बनता है। raster ग्राफ़िक्स को स्केल नहीं किया जा सकता, जबकि वेक्टर स्केलेबल होता है और इजीली इसे रिसाइज किया जा सकता है। रास्टर से वेक्टर कन्वर्ट करना थोड़ा डिफिकल्ट होता है, जबकि वेक्टर को रास्टर आसानी से बनाया जा सकता है। वेब और एप्लीकेशन डिज़ाइन के लिए और किसी भी तरह के डिजिटल वर्क के लिए रास्टर एक आइडियल चॉइस हो सकता है, जबकि वेक्टर प्रिंट वर्क और इलस्ट्रेशन के लिए एक अच्छा ऑप्शन हो सकता है। रास्टर ग्राफिक डिज़ाइन करने के लिए Adobe Photoshop, Corel Photo Paint और गिम्प जैसे सॉफ्टवेयर को यूज़ किया जा सकता है। वेक्टर ग्राफिक डिज़ाइन करने के लिए एडोब इलस्ट्रेटर, कोरल ड्रॉ और इंकस्केप जैसे सॉफ्टवेयर को यूज़ किया जा सकता है।
raster graphics को J P G, tiff और P N G जैसे एक्सटेंशंस में सेव करके रखा जा सकता है, जबकि वेक्टर के लिए E P S, S V G और P D F जैसे ऑप्शंस अवेलेबल होते हैं।
तो इस सेशन के लिए बस इतना ही। उम्मीद करता हूं आपको ये सेशन पसंद आया होगा और आप ये सीख पाए होंगे कि raster और वेक्टर किसे कब चूज करना है और कौन से एक्सटेंशन में अपनी फाइल को सेव करके रखना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और सीखते रहिए।